अधिकतर लोग चाय से ही अपने दिन की शिरुवात करते हैं और अगर चाय में सबसे बहुतरी विकल्द की बात की जाए तो इसमें सबसे पहले क्रींटी का नाम ही आता है ग्रींटी दुनिया में लोग पे-पेपदातों में से एक है लेकिन बहुत से लोग नहीं जानते हैं कि आखीर बागान से चाय के कब तक कैसे ये प्रोसेस होकर पहुंचती है जानी ग्रींटी बनाने की पूरी प्रक्रिया के बारे में ग्रींटी उसी पोधे से बनाई जाती जिससे सफेद उलांग और प्लैक टीत त्यार होती है इस पोधे को कैमेलिया सिमसेसिस के नाम से भी जाना जाता है स्टेप वन सबसे पहली प्रक्रिया में चाई की पत्यों को चुनना होता है जो हाथ और मशीन दोनों से चुनी जाती है लेकिन हाथ से चुनना चाहता बेस्ट क्वालिटी देती है पत्यों को तोड़ने के बाद उन्हें नियमित नमी हवा के दबाव और तापमान में रखना होता है ताकि पत्यों में से नमी को कम किया जा सके और अच्छी फ्रेगनेंस और स्वाद आ सके स्टेप टू इसके बाद पत्यों को भाप से और पैल फ्राई किया जाता है इससे उनका हरा रंग बना रहता है और उसका अक्सी करन रोका जाता है यह पत्यों को काला होने से भी रोकता है स्टेप थ्री पत्यों को ठंडा करने के बाद उन्हें तोड़ कर रोल किया जाता है ताकि उनमें से जरूरी तेल और एंजाइम बने रहें यह एक यूनिक फ्लेवर भी देता है रोलिंग हाथ और मशीन तोनस से की जाती है स्टेप फॉर इसके बाद पत्यों को सुखाया जाता है सुखाने के लिए कहीं तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है लेकिन सभी का मकसद एक ही होता है कि पत्यों की नमी तेस्ट और रंग को बनाया रखा जाए स्टेप फाइव सबसे आखिर में तमाम पक्रियों के बाद पत्तियों को साइज और ग्रेट के अधार पर पैकेजिंग की जाती है सबसे बहतरिन क्वालिटी की चाय की पूरी पत्तिया पीना तूटी हुई होती है आईए जानते हैं ग्रीन टी से होने वाले कुछ फायदों के बारे में नमबर वन ग्रीन टी आपका वज़न कम करने में मदद करती है इसमें अंटी ओक्सिडन्स होते हैं जिससे मेटापोलिसम तेजी से होता है ग्रीन टी पीने से शरीन में फैट की मातरा भी कम होती है ग्रीन टी पीने के बाद exercise करने से फैट oxidation बढ़ता है हाला कि आपको इस तोरान अपने खान पान का भी दिहान देने की जरूरत होती है नमबर टू, ग्रीन टी के सेवन से स्किन के damaging cells की भरपाई करने में मदद मिलती है इससे त्वचे की सूजन की समस्या भी दूर होती है साथ ही स्किन की tightening और मुहास्व की समस्या को भी दूर करती है नमबर 3, नियमित रूप से ग्रीन टी पीने से कैंसर का खत्रा भी कम होता है इसमें polyphenols होता है चो ट्यूमर और कैंसर cells को रोकने में मदद करता है नमबर 4, रोजाना ग्रीन टी पीने से वेंस की ब्लोकेश दूर करने में मदद मिलती है ग्रीन टी बोडी के बैड कोलेस्टरोल के लेवल को कम करती है इससे हाट के समस्या भी कम होती है नमबर 5, ग्रीन टी में पाए जाने वाले कैफीन तिमाग के लिए अवरोधक नियूरो ट्रांस्मीटर की प्रक्रिया को रोकने में काम करता है इससे पीने से यादाश अच्छी होती है ग्रीन टी में मुझूद अमीनो एसिट्स दिमाग के कैमिकल मेसेंजर गाबबा के लेवल को सुधाता है इससे तनाप भी कम होता है बजार में मिलने वाली किसी भी परकार की ग्रीन टी में कैनोडर्मा नहीं है सिर्फ टी एक्षन लिग्जी ग्रीन टी में ही कैनोडर्मा मिक्स है इसमें कोई भी कमिकल एंड प्रिजर्वेटिव नहीं है इससे डी एक्षन ग्रीन टी के फायदे कहीं गुना बढ़ जाते है इसी के साथ अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो का लाइक जरूर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और बैल आइकन दवाना ना बोलें ताकि हमारी आने वाली नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले थांक्स पर वोचिंग